Student स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे, जहां आपको west bengal board से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेगी। तो अगर आप west bengal board के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। स्टूडेंट्स, पिछली वीडियो में हम लोगों ने Quadratic इक्वेशन में कहां तक पढ़ा था? Quadratic इक्वेशन में हम लोगों ने रूट्स ऑफ इक्वेशन तक पढ़ लिया था, किस तरह से हम लोग रूट्स निकालेंगे वहां तक हम लोगों ने पढ़ लिया था। इस वीडियो में हम लोग क्या स्टार्ट करने वाले हैं? इस वीडियो में हम लोग श्रीधराचार्य फॉर्मूला स्टार्ट करने वाले हैं कि किस तरह से श्रीधराचार्य फॉर्मूला को ड्राइव किया गया, क्या है श्रीधराचार्य फॉर्मूला और नेचर ऑफ रूट्स क्या होता है, और एक दो सम भी हम लोग करेंगे जो कि क्या होगा, हमारा प्रॉब्लम सम रहेगा। ठीक है, तो प्रॉब्लम सम को हम लोग क्या करेंगे, Quadratic इक्वेशन फ्रेम करके फिर उसका आंसर हम लोग निकालेंगे। तो Quadratic इक्वेशन का जितना भी वीडियो है वो आप लोग पूरा अच्छी तरीके से देखिएगा ताकि Quadratic इक्वेशन पूरा चैप्टर आपका पूरी तरीके से आपका क्लियर हो जाए। बाकी जो क्वेश्चंस है वो तो आप खुद ही से सॉल्व कीजिएगा, क्योंकि मैं इतना मेहनत करके आप लोगों को ये तो बता रहा हूं कि किस तरह से सॉल्व करना है, आखिरकार क्या होता है, कैसे सॉल्व करना है, सब बता रहा हूं। लेकिन क्वेश्चन देखिए आपको ही सॉल्व करना होगा, क्योंकि अगर क्वेश्चन आप खुद से सॉल्व कीजिएगा तो उससे आपका क्या होगा, कॉन्सेप्ट बिल्ड होगा, और एग्जाम में किसी भी तरह का क्वेश्चन आएगा तो आप उसको अपने कॉन्सेप्ट के द्वारा आराम से उसको सॉल्व कर लीजिएगा। ठीक है, फिर भी मैं इसमें कोशिश करूंगा कुछ क्वेश्चंस आपको सॉल्व करके दिखाने का, जिससे आपको यह पता चल जाएगा किस तरह से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि श्रीधराचार्य फॉर्मूला आखिरकार क्या है। ठीक है, श्रीधराचार्य फॉर्मूला क्या है। ठीक है, श्रीधराचार्य फॉर्मूला। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं श्रीधराचार्य फॉर्मूला। श्रीधराचार्य फॉर्मूला है minus b plus minus root under b square minus four a c, clear है, डिवाइडेड बाई टू ए। ये हमारा हो गया श्रीधराचार्य फॉर्मूला। आपका अगर स्कूल में ये चैप्टर हो गया है तो आप लोगों को ये फॉर्मूला मालूम होगा कि श्रीधराचार्य फॉर्मूला किसको कहते हैं। क्या है, minus b plus minus root under four b square minus four a c divided by two a. तो भैया ये तो क्वाड्रेटिक, ये तो हमारा श्रीधराचार्य फॉर्मूला है ही है, लेकिन हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि आखिरकार ये श्रीधराचार्य फॉर्मूला बना कैसे। कुछ ना कुछ तो हुआ होगा तब ये श्रीधराचार्य फॉर्मूला आया। भैया हमारे पास अगर मान लीजिए ये Quadratic इक्वेशन है, a x square plus b x plus c is equal to zero plus c is equal to zero. अब तक तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि ये standard form of quadratic equation है। ओके, तो मतलब यहाँ पे जो b का वैल्यू रहेगा वो पुट करेंगे, यहाँ पे जो a का वैल्यू रहेगा वो पुट करेंगे, जो c का वैल्यू रहेगा पुट करेंगे, और a का वैल्यू जो रहेगा पुट करेंगे। इस ये जो हमारा फॉर्मूला है इससे हम लोगों को सॉल्व करने बहुत ही ज्यादा इजी हो गया है। लेकिन ये फॉर्मूला को किस तरह से बनाया गया, किस तरह से ये फॉर्मूला बना, ड्राइव हुआ, वो हम लोग एक बार समझ लेते हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। और आपसे अगर कोई भी पूछ दे कि श्रीधराचार्य फॉर्मूला कैसे बना तो आप आराम से उसे बता पाए। सिर्फ आपको रटने की जरूरत नहीं है, मैथ्स में आपको कुछ रटना नहीं है, आपको मैथ्स में एक एक चीज अच्छी तरीके से समझना है। और मेरा यही मकसद है कि मैं आप लोगों को एक एक चीज अच्छी तरीके से समझा सकूं ताकि आपको रटना ना पड़े मैथ में कोई फॉर्मूला वगैरह। ओके, तो हम लोग अब श्रीधराचार्य फॉर्मूला को समझ लेते हैं किस तरह से बना। तो सबसे पहले हम लोग एक अपना Quadratic इक्वेशन लिख लेते हैं, standard form of quadratic equation. अब देखिए यही Quadratic इक्वेशन में हम लोगों का श्रीधराचार्य फॉर्मूला बनेगा। अब आप बोलिएगा क्या भैया बन जाएगा फॉर्मूला? हाँ जरूर बनेगा। इस वाले Quadratic इक्वेशन से हमारा वो फॉर्मूला अभी तुरंत देखिए मैं ड्राइव करके आपको दिखाता हूं। तो देखिए हम लोगों ने क्लास नाइन में या फिर क्लास एट में ये पढ़ा था कि हम लोग एक तरीके से निकाल सकते हैं किसी भी Quadratic इक्वेशन का, किसी भी इक्वेशन का हम लोग आंसर एक और तरीके से निकाल सकते हैं। वो क्या था हमारा, परफेक्ट स्क्वायर बनाकर। मालूम है आप लोगों को किस तरह से परफेक्ट स्क्वायर बनाकर हम लोग किसी भी इक्वेशन का जो है क्या निकाल सकते हैं, किसी भी इक्वेशन का हम लोग वैल्यू निकाल सकते हैं परफेक्ट स्क्वायर बनाकर, ये आप लोगों को मालूम होगा। तो सेम चीज यहाँ पे अप्लाई करेंगे हम लोग, परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे इसको। परफेक्ट स्क्वायर कैसे बनता है वो देखिए। देखिए हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे सिंपली हम लोगों को एक चीज करना है, वो देखिए यहाँ पे क्या है, ए एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे क्या है बी एक्स है और यहाँ पे क्या है प्लस सी है। अब यहाँ पे हम लोग एक चीज करें कि ये जितना है सबको ए से डिवाइड कर दे रहे हैं, ठीक है, सबको क्या करेंगे ए से डिवाइड कर देंगे। जब ए से डिवाइड करेंगे तो ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा और ये बी बाई ए एक्स हो जाएगा और प्लस ये सी बाई ए हो जाएगा। C by A is equal to क्या हो जाएगा, जीरो बाई ए। कोई डाउट है यहाँ पे? मैंने कुछ नहीं किया, बस टोटल को क्या कर दिया, डिवाइडेड बाई डिवाइडेड बाई ए कर दिया। चलिए यहाँ पे भी मैं लिख ही देता हूं, चलिए इसको भी डिवाइडेड बाई ए करी, तो टोटल को हम लोग क्या कर दिया, डिवाइडेड बाई ए कर दिए हैं। क्लियर है, इसमें कोई भी हम लोगों ने कुछ भी इधर उधर नहीं किया, सिर्फ डिवाइडेड बाई ए कर दिया यहाँ पे। ओके, अब यहाँ पे क्या हो रहा है देखिए, ये ए ए कट जाएगा, कट गया, कटने के बाद ये क्या बचा, बी बाई ए एक्स और प्लस सी बाई ए, और ये जीरो जो है जीरो बाई ए, तो हमारा कितना आएगा, जीरो ही आएगा। ये बात तो आप लोगों को पता होगा। ओके, अब हम लोग नीचे लाइन में चलते हैं तो क्या आ गया हमारा x square plus B by A आ गया और प्लस सी बाई ए आ गया, इज इक्वल टू क्या हो गया, जीरो। अब यहां से हम लोग उस वाले फॉर्मूला तक कैसे पहुंचेंगे, तो सबसे पहले हम लोगों का मकसद क्या है, इसको परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करना। क्या करना, परफेक्ट स्क्वायर में इसको कन्वर्ट करना। अब हमको, हम लोग इसको किस तरह से परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करेंगे वो हम लोग यहाँ पे जान लेते हैं। देखिए इसको हम लोग क्या करें, यहाँ पे इसको हम लोग कर देते हैं, देखिए यहाँ पे मैं बता रहा हूं, ये हो गया हमारा एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर होने के बाद यहाँ पे प्लस, यहाँ पे two into two into B by two A कर देते हैं, बी बाई टू ए। यहाँ पे कोई डाउट है? यहाँ पे मैंने कुछ भी इधर उधर नहीं किया है, सिर्फ यहाँ पे टू बाई टू से, मतलब टू बाई टू से इसको क्या किया है, बी बाई ए को मल्टीप्लाई कर दिया है, ठीक है। तो मतलब टू बाई टू से मल्टीप्लाई करने से हमारा यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं हुआ है। हम लोग इतना कर क्यों रहे हैं, हम लोग इतना इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम लोगों का मकसद इसको परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करना। ओके, तो यहाँ पे हम लोगों ने ये तो कर दिया। अब हम लोग एक और चीज करते हैं और वो क्या है, वो हम लोग यहाँ पे करते हैं कि बी बाई टू ए का होल स्क्वायर लिख देते हैं। अब हम लोगों ने यहाँ पे गड़बड़ कर दिया। क्या गड़बड़ किया, यहाँ पे ये जो टर्म हम लोगों ने लिखा ये हम लोगों ने एक्स्ट्रा लिख दिया, खुद के मर्जी से यहाँ पे लिख दिया। तो कुछ भी टर्म हम लोग खुद के मर्जी से यहाँ पे नहीं डाल सकते हैं, ये जो है हमारा गलत हो जाएगा। कोई भी टर्म यहाँ पे हम लोग अपनी मर्जी से नहीं डालेंगे। तो अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे वो देखिए, यहाँ पे हम लोग सिंपल करेंगे कि जीरो के बाद यानी इज इक्वल टू के बाद भी हम लोग क्या करेंगे, ये वाले टर्म को डाल देंगे, ये वाले टर्म को क्या करेंगे, डाल देंगे, ठीक है। अब कोई यहाँ पे दिक्कत है आप लोगों को? कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगर इसको इधर लेकर आएंगे तो क्या हो जाएगा, ये इधर आके माइनस में हो जाएगा। अब जब इधर आके माइनस में होगा तो ये प्लस और ये माइनस कट के ओवरऑल हमारा कोई भी चेंज यहाँ पे नहीं हुआ है। फिर से बता रहा हूं, इतना चीज हम लोग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम लोगों को इसको परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करना है।
ओके, तो हम लोगों ने यहाँ पे b by two a square किया था, टू ए का होल स्क्वायर किया था, इसीलिए हम लोगों ने इक्वल टू के बाद भी कर दिया। यहाँ पे हम लोगों ने अभी भी कोई भी चेंज यहाँ पे नहीं किया है, ओवरऑल हम लोगों का कोई चेंज नहीं हुआ है। आप लोग इसको कॉपी में नोट डाउन करते रहिए, सिर्फ देखने से कोई फायदा नहीं होगा। आप लोग कॉपी में नोट डाउन करिए समझ समझ के कि किस तरह से मैं कौन कौन सा स्टेप करके आगे बढ़ रहा हूं, ताकि आप दोबारा जब कॉपी खोलिएगा तो आपको सब कुछ क्लियरली समझ में आ जाएगा। सिर्फ देखने से कोई भी फायदा आपको होने वाला नहीं है। ओके, अब हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप पे जब बढ़ेंगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये हो गया x square plus two into b by two a, ठीक है, प्लस ये हो जाएगा हमारा बी बाई टू ए का होल स्क्वायर। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे जो c plus c by a जो हमारा है उसको उधर भेज देते हैं। जैसे हम लोग उधर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, बी बाई टू ए का होल स्क्वायर है, ये माइनस सी बाई ए हो जाएगा। समझ में आ रहा है यहां तक, माइनस सी बाई ए हो गया क्योंकि यहाँ पे ये प्लस में था। ओके, अब हम लोगों को यहाँ पे एक चीज दिख रहा है कि ये ए स्क्वायर बन गया, ये हमारा बी स्क्वायर बन गया और ये बन गया टू ए बी। यहाँ पे मैंने एक चीज मिस कर दिया है, देखिए यहाँ पे आप लोगों को शायद आप लोग ध्यान दे रहे होंगे तो आप लोग अच्छी बात है। देखिए यहाँ पे क्या कर रहे थे हम लोग, बी बाई ए के साथ एक्स था, यहाँ पे हम लोगों ने एक्स नहीं लिखा तो एक्स को यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है, गलती हो गया सॉरी। तो यहाँ पे हम लोग एक्स यहाँ पे लिख दे रहे हैं। ओके, तो क्या हो गया यहाँ पे देखिए ए स्क्वायर, ठीक है, ये ए स्क्वायर हो गया। देखिए यहाँ पे ये हमारा ए स्क्वायर हो गया, हुआ ना, यहाँ पे प्लस है तो प्लस हो गया, यहाँ पे टू हो गया, टू होने के बाद ए एक्स हमारा क्या है, एक्स हमारा ए है तो यहाँ पे ए हो गया, और ये जो बी बाई टू ए वो क्या है, बी है, यानी बी हो गया। समझ में आ रहा है यहां तक क्या हो रहा है? ओके, अब यहां पे जब प्लस का साइन है तो प्लस का साइन देते हैं, और साइन देने के बाद ये क्या हो गया, बी बाई टू ए हमारा क्या है, बी है, तो बी स्क्वायर हो गया। अब आप लोगों को कोई फॉर्मूला याद आ रहा है? कौन सा फॉर्मूला याद आ रहा है, जल्दी बोलिए। आपको ये फॉर्मूला याद आ रहा होगा, A square plus two A B plus B square. क्या फॉर्मूला है, A square plus two A B plus B square. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है ना, इसका मतलब ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो देखिए बोर्ड में और जगह नहीं है नीचे, तो हम लोग इसको अब क्या करते हैं, ऊपर में शिफ्ट कर देते हैं। यहां तक आप लोगों ने कॉपी में नोट डाउन कर लिया होगा। ओके, नहीं किया तो वीडियो को पॉज करके थोड़ा सा रिवाइंड करके आप कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। अब हम लोग वापस से जहां तक हम लोगों ने किया था उससे फिर से यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं। और हम लोगों ने कहां तक कर लिया था, हम लोगों ने जो किया था वो था कुछ यहां तक, रुक जाइए इरेज करके लिख लेते हैं। वो था हमारा यहाँ पे x square x square plus two into x into यहाँ पे क्या था, बी बाई टू ए था ना, b by two a plus क्या था, बी बाई टू ए का whole square. Okay, is equal to क्या था हमारा, इज इक्वल टू था बी बाई टू ए का whole square, b by two a का whole square minus c by a था। क्लियर है, यही था ना, कोई और दूसरा चीज तो नहीं था। ओके, तो अगर यही था तो अब हम लोग क्या करते हैं, इसको और सिंप्लीफाई करते हैं। सिंप्लीफाई करने के बाद हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ पे और लिख के यहाँ पे सिंप्लीफाई करते हैं तो हो गया x, x plus b by two a का whole square, b by two a का होल स्क्वायर। कोई डाउट है यहाँ पे, b by two b by two a का होल स्क्वायर यहाँ पे किए क्यों किए सब आप लोगों को पता चल ही गया है, क्योंकि ए प्लस बी का होल स्क्वायर यहाँ पे फ्रेम हो रहा है। इज इक्वल टू क्या हुआ, is equal to b by two a का होल स्क्वायर मतलब के इसका स्क्वायर हो गया और नीचे वाला क्या हो जाएगा, नीचे वाला हो जाएगा फोर ए स्क्वायर। क्या हो जाएगा नीचे, फोर ए स्क्वायर। क्यों होगा, क्योंकि जब टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर हो जाएगा, ए का स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा। माइनस कितना हो गया, माइनस सी बाई ए हो गया। यहां तक आप लोगों को क्लियर है? ओके, अब हम लोग अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं और वो क्या है, वो है कि ये जो यहाँ पे स्क्वायर है उसको उस तरफ भेज देते हैं। ठीक है, बस जो जो करते जा रहा हूं आप कॉपी में नोट डाउन करते जाइए, एक बार पूरा वीडियो आप देख लीजिएगा तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा कि ऐसा हम लोगों ने क्यों किया और किस क्यों ऐसा हम लोगों कर रहे थे यहाँ पे। ओके, तो बी बाई हमारा टू ए हो गया इज इक्वल टू इस पूरे के अंदर क्या हो जाएगा, इस पूरे के अंदर रूट आ जाएगा। क्लियर है, ये बात समझ में आ रहा है पूरे के अंदर रूट क्यों आया है? तो जब पूरे के अंदर रूट आ जाएगा तो क्या हो जाएगा हमारा बी स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर। अब यहाँ पे हम लोग एक काम करते हैं, इन दोनों का एलसीएम ले ही लेते हैं। एलसीएम लेंगे तो हमारा नीचे में फोर ए स्क्वायर आएगा, आएगा फोर ए स्क्वायर। ओके, ऊपर में हम लोगों का क्या आ जाएगा, ऊपर में हमारा आ जाएगा four A C. Four A C क्यों आया, क्योंकि जब फोर ए स्क्वायर को ए के साथ डिवाइड करेंगे तो हमारा क्या आएगा, हमारा आंसर आ जाएगा फोर ए, क्योंकि ए और ए स्क्वायर एक बार ए कट जाएगा, सिर्फ एक बार ए बचेगा, तो वो ए फोर के साथ अटैच होकर सी के साथ मल्टीप्लाई हो गया। ठीक है, इतना तो आप लोगों को मालूम ही होगा, बहुत ही ज्यादा बेसिक है। तो यहाँ पे हम लोगों का इतना तक फ्रेम हो गया है। अब हम लोग नेक्स्ट में देखिए क्या करते हैं। नेक्स्ट में यहाँ पे और लिख के सिंपली क्या करना है, ये जो एक्स है उसको एक्स लिख दे, यहाँ पे जो प्लस है, अब इस प्लस को हम लोग क्या करते हैं, हम लोगों को वैल्यू किसका चाहिए, वैल्यू हम लोगों को एक्स का चाहिए। इतना मेहनत किए किस लिए हम लोग, ताकि एक्स का वैल्यू हम लोगों को मिल सके। कौन से मेथड के जरिए हम लोग ये x का वैल्यू यहाँ पे परफेक्ट स्क्वायर बनाकर निकाल रहे हैं, और इसी में को निकालते निकालते हम लोगों का श्रीधराचार्य फॉर्मूला भी यहाँ पे डिराइव हो जाएगा। ठीक है, अभी देखिए थोड़ा थोड़ा आपको दिख रहा होगा वो फॉर्मूला बनता हुआ। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ज्यादा बात नहीं करते हैं। तो ये जो यहाँ पे जो है हमारा बी बाई टू है, जब इधर भेजेंगे तो ये minus b by two a हो जाएगा। क्लियर है, कोई डाउट यहाँ पे नहीं है। ओके, अब यहाँ पे एक और चीज देखिए, ये हमारा क्या था, प्लस है तो यहाँ पे प्लस लिख देते हैं। यहाँ पे एक चीज आप लोग नोटिस कीजिए कि नीचे जो फोर ए स्क्वायर है उसको अगर रूट से बाहर निकालेंगे तो वो क्या आएगा, देखिए root under four a square बाहर आके क्या बनेगा, प्लस माइनस टू ए बनेगा। कोई डाउट है यहाँ पे? जब root under four a square बाहर आएगा तो प्लस माइनस टू ए बनेगा। अब जब ये प्लस माइनस टू ए बनेगा तो ये प्लस यहां से हम लोग हटाते हैं, और हटाने के बाद यहां से जब प्लस माइनस आएगा तो यहां भी हम लोग क्या लिख दे रहे हैं, यहां पे भी हम लोग लिख देते हैं, यहां पे देखिए प्लस माइनस लिख दिया, प्लस माइनस। अब यहाँ पे क्या करें, सिंपली ऊपर में जो है वो रूट ऐसे लिख दे रहे हैं रूट सिंपली, और रूट में क्या है हमारा, रूट में है b square minus four a c है। ठीक है, और नीचे में हम लोगों के पास क्या है, नीचे में हम लोगों के पास ये फोर ए स्क्वायर हमारा बन गया, अब टू ए बन गया। ठीक है, टू ए बन गया, और यहां से जो प्लस माइनस आया था वो हम लोगों ने यहाँ पे दे दिया। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप हम लोगों का क्या है, नेक्स्ट स्टेप हम लोगों का है कि इन दोनों के बीच का अब एलसीएम निकालना है। इन दोनों के बीच का एलसीएम निकालेंगे तो क्या आएगा हमारा, टू ए ही आएगा। एलसीएम टू ए आएगा ना, कोई और चीज तो आएगा नहीं यहाँ पे, दोनों में two a two a two a. ठीक है, यहाँ पे माइनस बी का माइनस बी हो जाएगा, और यहाँ पे प्लस माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, और ये root under b square minus, जल्दी बोलिए, फोर ए सी, और ये हम लोगों ने श्रीधराचार्य फॉर्मूला को ड्राइव कर लिया। तो एक्स इज इक्वल टू क्या आ गया, minus b plus minus root under b square minus four a c divided by two a.
आप फॉर्मूला को मैच करके देखिए, यहाँ पे कोई भी चेंजेस है, कोई चेंज नहीं है, सेम फॉर्मूला यहाँ पे ड्राइव हो गया। तो इस तरह से जो है श्रीधर आचार्य ने ये वाला फॉर्मूला को डिराइव किया था, ठीक है, किस तरह से परफेक्ट स्क्वायर बना के। और ये फॉर्मूला डिराइव होने के बाद हम लोगों का Quadratic इक्वेशन को सॉल्व करना बहुत ही ज्यादा इजी हो गया। बस सिंपली जो कोएफिशिएंट का वैल्यू इसको यहाँ पे पुट कर करके लिख ले रहे हैं। अब आपके दिमाग में एक सवाल तो यहाँ पे जरूर आना चाहिए, या फिर आ भी रहा होगा आपसे बहुत सारे स्टूडेंट के दिमाग में कि एक्स का वैल्यू आपने बोला था सर कि Quadratic इक्वेशन में एक्स का वैल्यू जो है वो दो होता है, दो वैल्यू होता है एक्स का वैल्यू, लेकिन यहाँ पे तो एक्स का एक ही वैल्यू आया, लेकिन नहीं, यहाँ पे एक्स का वैल्यू दो है। कैसे है वो दिखा रहा हूं। यहाँ पे एक्स इज इक्वल टू या तो minus b plus root under b square minus four A C हो सकता है, या फिर डिवाइडेड बाई, या सॉरी ये डिवाइडेड बाई टू है, या फिर x is equal to minus b minus root under b square minus four A C divided by two a हो सकता है। ओके, तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे सिंपली ये हुआ कि यहाँ पे प्लस माइनस दोनों था, तो एक बार जो हमारा वैल्यू आएगा वो इसको प्लस रखकर आएगा तो एक्स का एक वैल्यू आ गया, और एक बार यहाँ पे माइनस रखेंगे तो एक्स का दूसरा वैल्यू आएगा, मतलब यहाँ पे भी हम लोगों का एक्स का दो वैल्यू आ रहा है। तो क्लियर होगा किस तरह से श्रीधर आचार्य फॉर्मूला को ड्राइव किया गया, एकदम क्लियर है। तो अब दोबारा आपको श्रीधर आचार्य फॉर्मूला रटना नहीं पड़ेगा। स्कूल में आपसे कोई भी पूछेगा, क्लास में आपसे कोई भी पूछेगा, आप आराम से खड़ा होइएगा और बोलिएगा ऐसे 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 करके ये फॉर्मूला डिराइव हुआ। अब मुझे फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे भैया ने ये बता दिया कि किस तरह से इस फॉर्मूले को हम लोगों ने ड्राइव करेंगे, किस तरह से ये फॉर्मूले को श्रीधर आचार्य ने किस तरह से ये फॉर्मूला डिराइव किया था। क्लियर है? ओके, अब यहां तक तो हो गया हमारा फॉर्मूला का बात। अब यहां पे एक और चीज आप लोग नोट, नोटिस कीजिएगा और इसको आप कॉपी में अच्छे से नोट कर लीजिएगा जो मैं अभी आपको बताने वाला हूं, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में अक्सर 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 बहुत बार पूछा जाता है ये एग्जाम में, तो इसको तो आप नोट कर ही लीजिए कॉपी में। तो देखिए क्या है वो मैं बताने वाला हूं। यहां पे आपने एक चीज देखा था, वो क्या था, b square minus four A C, b square minus four A C. अभी आपने देखा था ये वाला। अब ये b square minus four A C तीन, इसका जो वैल्यू है वो तीन आ सकता है। वो तीनों वैल्यू क्या क्या है यहाँ पे देखिए, ये वैल्यू जो है इसका तीन तरीके का वैल्यू यहाँ पे आ सकता है। अब क्या क्या वैल्यू है आप बताइए। या तो ये पूरा जीरो के बराबर हो सकता है, ठीक है, ये पूरा इज इक्वल टू जीरो हो सकता है, हो सकता है भाई इज इक्वल टू जीरो भी हो सकता है, ठीक है। एक और यहाँ पे वैल्यू हो सकता है, या तो इस पूरे का वैल्यू जो है वो जीरो से बड़ा हो सकता है, ठीक है। इस पूरे को अगर बी यहां पुट किए, ए का वैल्यू पुट किए, सी का वैल्यू पुट किए, तो ओवरऑल वैल्यू हमारा ये हो सकता है किसके बड़ा हो सकता है, जीरो से बड़ा हो सकता है वैल्यू। हाँ भाई बड़ा हो सकता है, दैट मींस के ग्रेटर देन जीरो हो सकता है। एक और कंडीशन भी तो यहाँ पे हो रहा है, वो कंडीशन क्या है कि पूरा वैल्यू लिखने के बाद मान लीजिए इसका पूरा वैल्यू हमारा कुछ माइनस में वैल्यू आ सकता है, ठीक है। अब माइनस में वैल्यू आएगा तो मतलब लेस देन हमारा जीरो हो जाएगा, ठीक है, लेस देन जीरो। तो यहां पे हम लोग देख रहे हैं कि तीन तरीके का पॉसिबिलिटी है, या तो जीरो के बराबर, या तो ग्रेटर देन जीरो, या तो फिर क्या हो रहा है हमारा, या तो फिर जीरो से कम आ रहा है। तीन केस आ रहा है, less than zero, greater than zero, is equal to zero. अब आप बोलिएगा सर आपने ये क्यों बताया, ये तो हम लोगों को पता ही था कि या तो जीरो के बराबर आएगा, या जीरो से बड़ा आएगा, या फिर जीरो से छोटा आएगा। तो देखिए इसमें एक चीज बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि अगर इसका वैल्यू, इसका वैल्यू जो है b square minus four A C का वैल्यू अगर आपका जीरो के बराबर आ गया, इसका मतलब एक्स का जो दोनों वैल्यू आएगा, एक्स का जो दो वैल्यू आएगा वो दोनों वैल्यू सेम रहेगा, ठीक है, रियल रहेगा और दोनों का वैल्यू इक्वल रहेगा।
आप बोलिएगा वाह सर ये तो बात बहुत अच्छा बात बता दिया आपने। हाँ, तो जब भी इन दोनों का अगर आप लोग एक बार चेक कीजिएगा, कोई भी Quadratic equation दिया हुआ रहेगा आप लोगों को और इसमें वैल्यू पुट करके चेक कीजिए कि जीरो आ रहा है तो जो हमारा एक्स का वैल्यू आएगा वो दोनों वैल्यू सेम आएगा, मतलब एक्स का जो रूट्स निकलेगा वो दोनों क्या रहेगा, इक्वेशन का रूट्स दोनों सेम रहेगा। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे एक और कंडीशन लेते हैं, वो क्या है, b square minus four A C. अब हमारा क्या हो रहा है, अब हमारा जो है वो ग्रेटर देन जीरो आ रहा है। जैसे ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा तो क्या हो जाएगा हमारा, अनइक्वल हो जाएगा, मतलब दोनों का वैल्यू, दोनों वैल्यू क्या आ जाएगा, डिफरेंट डिफरेंट आ जाएगा, ठीक है, अनइक्वल आ जाएगा। और एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज है, अनइक्वल और रियल रहेगा, ठीक है, जो आपका दो रूट्स आएगा वो दोनों अलग, या तो एक दो हो सकता है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, पांच हो सकता है, सेम नहीं रहेगा। अब एक और कंडीशन है, वो क्या है, b square minus four A C क्या है, लेसर देन जीरो, जीरो से कम भी तो आ सकता है। अब जब जीरो से कम आएगा तो इसका क्या मतलब हुआ, जीरो से कम आने का क्या मतलब हुआ, तो अगर जीरो से हमारा कम आ जाएगा तो यहां पे क्या करेंगे, सिंपली हम लोग हो जाएगा हमारा ये इमेजिनरी, मतलब नॉन रियल रूट, ठीक है, वो रियल रूट नहीं रहेगा, नॉट रियल हो जाएगा, नॉट रियल, ठीक है, नॉट रियल, अनइक्वल और नॉट रियल रहेगा, मतलब इमेजिनरी रहेगा। अब आप बोलिएगा ऐसे कैसे होगा सर, अनइक्वल और मतलब अगर ये हमारा लेस देन जीरो हो गया तो नॉट रियल कैसे हो जाएगा, ये बताइए। तो देखिए इसको एकदम सिंपल आप समझिए कैसे हो रहा है, क्योंकि मेरा तो काम है आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर करना, ताकि आपके क्लास में आपसे कोई भी पूछे, टीचर हो स्टूडेंट हो, कोई भी आपसे पूछे तो आप झट से वहां पे खड़े होके आप ये बताइए कि भैया ने मुझे बताया था कि इस तरह से ये फॉर्मूला ड्राइव हुआ, इस तरह से ये चीज को ऐसे हम लोग लिखते हैं, आपको रटना ना पड़े कोई भी चीज, ठीक है, ये बात आप ध्यान में रखिए, क्योंकि आप रट के मार्क्स ला सकते हैं, टेम्परेरीली मार्क्स ला सकते हैं, लेकिन उससे आपका कोई भी फायदा होने वाला नहीं है। तो आपको हर एक चीज का कॉन्सेप्ट आपको समझना है, जो भी फॉर्मूला आपने याद किया सबका कॉन्सेप्ट आपको जानना है। कोई भी फॉर्मूला अब तक आपने याद किया जिसका कॉन्सेप्ट आपको नहीं आ रहा है तो कमेंट में जाकर आप पूछिए, मैं कोशिश करूंगा उस फॉर्मूले के ऊपर सेपरेट वीडियो बनाने की। फिलहाल हम लोग अपने टॉपिक के ऊपर आते हैं। मैंने अभी क्या बताया, मैंने अभी बताया कि अगर b square minus four A C, b square minus four A C अगर लेस देन जीरो हो गया, ठीक है, लेस देन जीरो हो गया तो हमारा रियल वैल्यू नहीं आएगा, इमेजिनरी वैल्यू वैल्यू आएगा। अब मैंने ऐसा क्यों कहा, देखिए minus b plus minus root under b square minus four A C, ये हमारा था फॉर्मूला था एक्स का वैल्यू निकालने के लिए, डिवाइडेड बाई टू ए। अब अगर इसका वैल्यू लेस देन जीरो आ जाए, लेस देन मतलब जीरो आ गया, मतलब कुछ ऐसा होगा माइनस टू माइनस थ्री। अब root under minus two, root under minus three, root under, root under minus something, वो क्या हो जाएगा, इमेजिनरी नंबर रहेगा। रूट अंडर माइनस टू का वैल्यू आप बता पाइएगा, नहीं बता पाइएगा। रूट अंडर माइनस थ्री का वैल्यू आप निकाल पाइएगा, आप नहीं निकाल पाइएगा। रूट अंडर माइनस फोर का वैल्यू निकलेगा, नहीं निकलेगा। तो रूट अंडर माइनस समथिंग क्या होगा, वो इमेजिनरी हो जाएगा। अब जैसे रूट अंडर माइनस समथिंग यहां पे आएगा तो वो हमारा क्या हो जाएगा, इमेजिनरी हो जाएगा। समझ में आ गया। एक और चीज आप लोगों को यहां पे समझ में आ रहा होगा कि अगर रूट अंडर माइनस यहां पे समथिंग आ गया, मतलब अगर हमारा यहां पे रूट अंडर माइनस समथिंग यहां पे आया तो वो क्या होगा हमारा, वो वैल्यू हमारा पेयर में आएगा। पेयर का मतलब अगर हमारा a plus root under something b है तो जो दूसरा वैल्यू रहेगा वो रहेगा a minus root under b, ठीक है। जब भी हमारा इमेजिनरी ये वैल्यू आ जाएगा तो हमारा वैल्यू हमेशा पेयर में आएगा, ठीक है। जिस तरह से क्वाड्रेटिक सेट में कंजुगेट सेट हम लोग पढ़े थे, इसी तरह से जो वैल्यू आएगा वो एक दूसरे के कंजुगेट रहेगा। अगर हम मान लीजिए x value x plus root under minus b रहा तो दूसरा जो वैल्यू आएगा वो x minus root under minus b रहेगा। यहां तक आप लोगों को क्लियर है? ओके, तो यहां से आप लोगों ने यह भी समझ लिया कि क्यों जो है b square minus four ac अगर लेस देन जीरो रहा तो हमारा वैल्यू जो है वो इमेजिनरी नंबर रहेगा। अगर आपके स्कूल में ये बता दिया गया था तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपके स्कूल में नहीं बताया दिया गया था तो मैं ये बता दे रहा हूं आपको, ताकि आप जो भी है इसको रटे ना कि हाँ भाई b square minus four ac आएगा तो हमारा b square minus four ac अगर लेस देन जीरो हो गया तो इमेजिनरी होगा। आपको तो पता ही नहीं है कि इमेजिनरी क्यों होगा, लेकिन अब आपको पता चल गया है, तो अब आप आराम से किसी भी दोस्त को, किसी भी टीचर को आप बता पाइएगा कि क्यों इमेजिनरी है। अगर आपके स्कूल में नहीं बताया गया कि इमेजिनरी क्यों है तो अपने टीचर से क्वेश्चन कीजिए कि b square minus four ac अगर लेस देन जीरो है तो भाई इमेजिनरी क्यों है, मुझे बताइए। सिर्फ याद करने से नहीं होगा, पता होना चाहिए कि ऐसा हो क्यों रहा है। क्लियर है यहां तक? तो श्रीधर आचार्य फॉर्मूला को हम लोगों ने अच्छे से समझ लिया है। अब हम लोग जो है वो ज्यादा नहीं, बस एक ही क्वेश्चन करेंगे और उसके बाद उसमें एक दो कॉन्सेप्ट मैं आपको बता दूंगा और उससे आप जो है वो सब क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिएगा अपने बुक में, एक्सरसाइज 1.3 और एक्सरसाइज 1.4 का। ठीक है, तो वो एक क्वेश्चन क्या है, तो सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे करते हैं, वो क्वेश्चन आपका एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 1 है। ठीक है, एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 1 है। यहाँ पे मैं एक क्वेश्चन कर दे रहा हूं और बाकी सभी क्वेश्चन के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से जाके आप PDF डाउनलोड कर लीजिएगा। ओके, तो सबसे पहले क्वेश्चन में हम लोगों को क्या बोला है कि difference of two positive whole number is 3 and the sum of their square and the sum of their square is 117। तो सबसे पहले हम लोगों को यह करना है कि let one number be x. सबसे पहले हम लोग को क्या करना है, one number be x, let one number, let one number be x, one number be x. तो हम लोगों को क्या बोला है कि difference of two positive whole number, ठीक है, दो पॉजिटिव होल नंबर का डिफरेंस क्या है, डिफरेंस हम लोगों का यहां पे दिया हुआ है 3 और उन दोनों का सम क्या दिया हुआ है, उन सॉरी उन दोनों के स्क्वायर का सम क्या दिया हुआ है, उन दोनों के स्क्वायर का सम हम लोगों को यहां पे दिया हुआ है कि 117 होगा। क्लियर है यहां तक? तो देखिए यहां पे हम लोग सिंपली क्या करेंगे, यहां पे अगर x है तो दूसरा या तो x प्लस थ्री हो सकता है या फिर x माइनस थ्री हो सकता है। ठीक है, या तो x प्लस थ्री होगा या तो x माइनस थ्री होगा, या तो x प्लस थ्री होगा या तो x माइनस थ्री होगा, क्योंकि क्या है डिफरेंस ऑफ, तो अगर x प्लस थ्री है तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस हमारा है 3 का। अगर x माइनस थ्री अगर दूसरा नंबर है तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस है 3 का। अब आप बोलिएगा सर ये दो वैल्यू आपने क्यों लिया, आप या तो x प्लस थ्री भी तो मान सकते थे, x माइनस थ्री मानने का क्या जरूरत है आपको। तो देखिए इसका आंसर ये है कि ये दो मानने का हम लोगों का ये मकसद है कि हम लोगों को दो वैल्यू मिल सके। ठीक है, ये दो मानेंगे तो हम लोगों को दो वैल्यू मिलेगा और वो दोनों वैल्यू हम लोगों को किस चीज में चाहिए, पॉजिटिव में चाहिए, क्योंकि हम लोगों को क्या बोला है यहाँ पे कि difference of two positive whole number is 3, मतलब के जो दो नंबर हम लोगों को चाहिए, इक्वेशन को हम लोग जब सॉल्व करेंगे तो हम लोगों को दो ऐसा वैल्यू चाहिए, दोनों वैल्यू पॉजिटिव रहना चाहिए, उसके लिए हम लोगों को इन दोनों का जरूरत पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है हम लोगों को कि सिंपली क्या बोला है इसमें कि उसका जो यहाँ पे माइनस करेंगे उन दोनों को तो क्या आएगा, देखिए उसका डिफरेंस 3 है तो डिफरेंस 3 है, उससे हम लोग दो नंबर मिल गया, ये पहला नंबर, ये दूसरा नंबर, या फिर ये दूसरा नंबर होगा। अब हमारा क्वेश्चन बोल रहा है कि उन दोनों का जो सम है स्क्वायर का, यानी कि अगर इन दोनों को नंबर ले, पहला नंबर या दूसरा नंबर अगर है तो x square plus x plus three का whole square is equal to क्या हो जाएगा, is equal to 117। Question में यही दिया हुआ है ना, कि हमारा सम ऑफ स्क्वायर, ये दोनों नंबर का अगर स्क्वायर का सम करें तो हमारा 117 आएगा, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। ओके, तो एक बार इसके साथ करेंगे और एक बार हम लोग करेंगे एक्स स्क्वायर प्लस जो ये वाला नंबर है उसके साथ करेंगे, ठीक है। इसको करने के बाद इज इक्वल टू 117, इसको आप आराम से सॉल्व कर लीजिएगा। एक्स स्क्वायर इसका वैल्यू आपको पता ही है, प्लस बी का होल स्क्वायर का क्या होता है, और यहां से एक्स का वैल्यू निकालिएगा, एक्स का जो वैल्यू निकालिएगा तो एक एक्स का वैल्यू माइनस में आएगा और एक्स प्लस में आएगा। इसी तरह से इसमें निकालिएगा तो एक तो एक्स का वैल्यू क्या आएगा, माइनस में आएगा और एक तो प्लस में आएगा, ठीक है। दो वैल्यू आ गया। अब हम लोगों को क्वेश्चन में क्या बोला है, क्वेश्चन में बोला है कि the difference of two positive whole number, तो हम लोगों को क्या चीज का वैल्यू चाहिए, पॉजिटिव वैल्यू चाहिए। तो इसका पॉजिटिव एक ले लेंगे, इसका पॉजिटिव एक ले लेंगे और एक्स का जो वैल्यू आ जाएगा वो एक ये वैल्यू और एक ये वैल्यू आ जाएगा। क्लियर है? इसको आप लोग अपने से सॉल्व कीजिए, आराम से सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस अपना थोड़ा सा दिमाग लगाइए और इसको सॉल्व कीजिए। बाकी अगर आपसे सॉल्व नहीं हो रहा है तो कमेंट में जाके आप पूछिए, और ऑलरेडी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, वहां से जाकर solution PDF डाउनलोड कर लीजिए। मैं चाहता हूं कि हर एक क्वेश्चन को आप खुद से सॉल्व कीजिए ताकि आपका कॉन्सेप्ट अच्छी तरीके से क्लियर हो सके। मैं सॉल्व करके दे दूंगा, आप सिर्फ मेरे बात को सुनिएगा और आपको पता चल जाएगा किस तरह से सॉल्व करना है, और आप सिर्फ कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा। तो इससे आपका तो कॉन्सेप्ट बिल्ड नहीं हो रहा है। मैं चाहता हूं कि आप सिर्फ समझिए कॉन्सेप्ट और खुद से उसको अप्लाई करके सॉल्व कीजिए। क्लियर है? तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो में आपको कुछ ना कुछ तो नॉलेज जरूर मिला होगा। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपकी क्लासमेट्स की हेल्प कर सकता है, उसको अगर उसके स्टडी में अगर कोई मदद मिल जाएगा तो वीडियो को तुरंत अपने क्लासमेट्स तक सेंड कीजिए। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.